बड़ा दुख होता है जब सुब़ पेपर उठाओ पढ़ो कि एक अबला के साथ एक नारी के साथ अमानवी अगटना है हो जाती है उस दिन पूरी मानवता सरमसार हो जाती है इसका प्रमुक कारण है सिक्षा इसका प्रमुक कारण है सिक्षा वेदि केवल जो सिक्षा है हमारी आप लोगों से जो बच्चे देख रहे हैं जो आने वाले समय में एक बेहतर कपल बनेंगे या जो भी देख रहे हैं जो है उनसे हमारा बिनम निवेदन है कि आप अपने बच्चों में मानवी गुडों का समप्रिशण करिए न कि उनको मानव रहने दीजिए मसीन मत बनाईए मैं आध्मिक्ता का विरोध है लेकिन आध्मिक्ता के नाम पर फूहरता असलीलता अगर इसको आध्मिक्ता कहते हैं इसको आध्मिक्ता कहीजाती है तो मैं प्राचीन होना पसंद करूँगा अध्रिक्ता का अर्थ होना चाहिए सही मामले में पारदर्शिता विचारों में शमदर्शिता नकिफुहरता जो आज के गाने जो आज कल की मूमिया चलचित्र जो बनाये जा रहे हैं वो आप अपने परिवार के साथ बैठके नहीं दे सकते तो बहुत ही खराब इस्तिती चली जा रही है क्योंकि सिक्षा को केवल पैसा धनोत पारजन के लिए पढ़ा जा रहा है इससे ज़्यादा मनन चिंतन के लिए नहीं किया जा रहा है इससे हमारे समाज में लगातार गिरावट देखने को मिल रही है एक बहुत बड़ी आबादी आप देखेंगे जो महिला है हमारे भारत में उसको लेके अभी एक राज़नीतिक पुरोध्धा हमारे पड़ोसी राज के चीफ मिनिस्टर द्वारा एक सर्मनाक अभद्र टिपड़ी की गई महिलाओं को लेके जहां पे आप देखेंगे कि मुख्मंत्री के द्वारा विधायक दल के नेता के द्वारा बहुमत दल के नेता के द्वारा आज जन संख्या वृद्ध का कारण महिलाओं को बताया गया महिलाओं को असिक्षा को बताया गया और जिस भासा में बताया गया वो हम आपसे बता नहीं सकते हमें बताने में, कहने में सरमा रही है अगर यह बात हम कहें तो कहीं न कहीं हम अपनी मताओ बहनों के बारे में हम इस प्रकार की टुक्ष मान सुखता रखते हों, तो मैं उसका वर्डन कर पाऊं वहाँ पे बैठे दल के चाय विपक्ष के हो चाय सत्ता पक्षे हो पुरुस्वर्ग ऐसे सुन रहा था पुरुस्वर्ग के निता मानो मनोहर कहानिया सुनाई जा रही हो कितनी सर्म है सर्म आती है और इस सर्म का कारण आप खुद है बहिलाएं खुद है यह सोसक वर्ग ही उसका जिम्मेदार भारत में उस समय भी जब ब्रिटीस समराज था चाहिए मुगल समराज था तो भी कुछ लोग थे जो उन सासन से खुश थे कि ठीक है भाई चलने आए चलने दो भाई उसका विरोध क्यों मैं आपके लिए लड़ूँ लड़ना तो आपको है खुद से खुद को लड़ना आप लड़ेंगे आपको लड़ना चाहिए आपकी बहुत बड़ी आबादी तो उस समय लोग नहीं लड़ते थे हमको क्या है तो आपको अपने हिस्से की लड़ाई लड़नी पड़ेगी आप ऐसे सभी विचारों को सुन्न करिए सुन्न करने के लिए आपके समिधान के द्वारा सबसे बड़ा अधिकार है मत अधिकार जब भी आप किसी विचार को मत देके अपने संसद में या अपना प्रतिन्जित करने के लिए अपने विधान बंडल में भेशती है तो ऐसे ग्रशित ऐसे कुन्ठित मानसिक्ता को बढ़ावा न दीजिए ऐसे मानसिक्ता वादी को ऐसे सोच को आपको रोकना होगा और यह लड़ाई आपको ही जीतनी होगी सब कहने का ताथ पर कि पढ़िए ज़्यादा से दादा पढ़िए चिंतन करिए